अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Gulshan Islam Urdu primary school online education daily class on Zoom app, class fourth, class teacher Javed Maqsood, subject Urdu 5:30 to 6:30 PM। Link for joining, यहाँ पर लिंक देखिए, इसकी लिंक के ज़रिए आप लोग जो है अपने आप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ आपको रोज़ाना साढ़े पाँच से साढ़े छः तक जूम पर रोज़ाना आपको पढ़ाया जाता है, बिला नागा आप लोग जो है जूम क्लास में आपकी पढ़ाई होती है। तो रोज़ाना सब्जेक्ट बदलते हैं। आज हम urdu का पढ़ेंगे, urdu में क्या पढ़ेंगे वो भी हम लोग आज देख लेते हैं। और अल्फाज मानी सीखें। यहाँ पर मैं आपको कुछ अल्फाज बताऊंगा और उसके मानी बताऊंगा। आप ध्यान से इसको, उन अल्फाज को भी सुनना है और उसके मानी को भी सुनना है और उनको याद रख लेना है, क्योंकि मैं पूरा सबक पढ़ाने के बाद, पूरे अल्फाज मानी आपको बताने के बाद फिर मैं आपसे पूछूंगा कुछ अल्फाज के मानी। अगर आपने ध्यान से देखा तो आप अल्फाज के मानी बता पाएंगे और उसके बाद आपको एक होमवर्क दिया जाएगा और इस तरह से लेसन फिनिश। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर सबा, यहाँ पर पहला लफ्ज़ है सबा और उसके मानी है सुबह की आवाज़। ऊपर जो आपको कलर में दिख रहा है वो अल्फाज है और नीचे जो दिखाई दे रहा है वो उसके मानी है। तो सबा के मानी होते हैं सुबह की आवाज़। खुशी, ये जो है लफ्ज़ शादमानी के मतलब होता है। यहाँ पे जो शादमानी दिया है उसके मानी होते हैं खुशी। सबा के मानी है सुबह की आवाज़ और शादमानी के मानी है खुशी। हुक्मरानी के मानी है हुकूमत। लफ्ज़ है हुक्मरानी। आपको ये भी गौर करना है कि ये जो अल्फाज मैंने इस्तेमाल किए हैं, सबा, शादमानी, हुक्मरानी, ये अल्फाज किस सबक में या किस नज़्म में आए हैं। सबा के मानी है सुबह की आवाज़, शादमानी के मानी है खुशी और हुक्मरानी के मानी होते हैं हुकूमत। अब यहाँ पर लफ्ज़ है योरिश और योरिश के मानी होते हैं हमला। योरिश के मानी होते हैं हमला। इसी तरह तराविश के मानी होते हैं छिड़काव। ऊपर है तराविश और तराविश के मानी होते हैं छिड़काव। अब जानवर, हैवान के मानी होते हैं जानवर। हैवान के मानी जानवर। तो ये लफ्ज़ आपको याद आ रहा होगा कि ये लफ्ज़ कौन से सबक में इस्तेमाल किए गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
यहाँ पर दिया मुमताज़ मुमताज़ के मानी होते हैं आला मर्तबे वाला। मुमताज़ के मानी होते हैं आला मर्तबे वाला। अब यह है ग्रोह लफ्ज़ आया, ये कबीले के मानी होते हैं ग्रोह। कबीले के मानी होते हैं ग्रोह या ग्रुप। मुतासिर होना के मानी होते हैं असर कबूल करना। मुतासिर होना, किसी से हम मुतासिर हो जाते हैं, यानी किसी का असर हमारे पर आ जाता है तो उसको कहते हैं असर कबूल करना। तो ये मुतासिर होना लफ्ज़ भी किसी सबक में आपके ज़रूर आपको याद होगा, आया होगा। मुतासिर होना यानी कि असर कबूल करना। हम कभी कभी किसी के साथ रहते हैं और अगर किसी की कोई बात हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा असर डालती है, जब हम मुतासिर होते हैं तो उसकी बात हमारे ऊपर असर डालती है और हम जो है उसकी तरह से नकल करने की कोशिश करते हैं। तो मुतासिर होना यानी किसी के असर को कबूल करना। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे ख़ातून के मानी है औरत। ख़ातून के मानी है औरत। सालिस के मानी है सुलह कराने वाला। सालिस के मानी है सुलह कराने वाला। ये लफ्ज़ भी आपको याद होगा कि किस सबक में इस्तेमाल हुआ है। अब वल्लाह के मतलब होता है अल्लाह की कसम। वल्लाह यानी अल्लाह की कसम। ज़ाती के मानी है अपना या खुद का। ज़ाती के मानी अपना या खुद का। अगर मैं कहूँ ज़ाती मकान है, यानी मेरा खुद का मकान है। ज़ाती मेरी कलम है, यानी कि मेरी खुद की कलम है। ज़ाती दुकान है, इसका मतलब कि मेरी खुद की दुकान है। अब देखते हैं इंतकाल वफ़ात के मानी है इंतकाल। वफ़ात के मानी है इंतकाल। शफ़क़त के मानी है मोहब्बत। शफ़क़त के मानी है मोहब्बत, यानी हम किसी के शफ़क़त से पेश आ रहे हैं, यानी हम मोहब्बत से पेश आ रहे हैं। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पे फिर से एक लफ्ज़ आया मोहब्बत, तो उल्फत के मानी भी होता है मोहब्बत, शफ़क़त के मानी भी होता है मोहब्बत और उल्फत के मानी भी होते हैं मोहब्बत। तो ये दोनों लफ्ज़ हम इस्तेमाल कर सकते हैं और ये दोनों लफ्ज़ हमारे सबक में आ चुके हैं। शफ़क़त से पेश आना, मोहब्बत से पेश आना, या हमें अपने वतन से उल्फत है यानी कि मोहब्बत है, तो दोनों के मानी होते हैं। उल्फत के मानी भी मोहब्बत है और शफ़क़त के मानी भी मोहब्बत है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। राहत के मानी है खुशी।
सर अस्सलाम वालेकुम।
राहत के मानी, राहत के मानी है खुशी। ठीक है। हाँ हुमैरा अपने आप को म्यूट करो बेटा। उसके बाद हम देखते हैं हिदायत देना। हिदायत देने के मानी होते हैं सही रास्ता बताना। हिदायत देना यानी कि सही रास्ता बताना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को हिदायत दी, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम अपनी उम्मत को सही रास्ता बताया। तो हिदायत का मतलब था सही रास्ता बताना, हिदायत देना यानी कि आपको ये बताना कि आपको क्या करना है। ठीक है, हम सवालों में भी आपको हिदायत देते हैं कि एक जुमले में जवाब लिखिए, यानी हमने आपको ये रास्ता बताया है कि यहाँ आपको दो जुमले में तीन जुमले जवाब नहीं लिखना, बल्कि आपको हिदायत दी जा रही कि एक जुमले में आपको सही चीज़ बताई जा रही, इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है। इंग्लिश में हम उसको इंस्ट्रक्शन कहेंगे कि आपको बताया जा रहा है कि आपको ये अमल करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बहुतेरा, बहुतेरा का मतलब होता है बहुत। मैंने बहुतेरा उसको समझाया लेकिन वो नहीं माना, तो बहुतेरा का मतलब होता है बहुत, यानी कि बहुत समझाया। अब उसके बाद है अच्छा खासा। अच्छा खासा का मतलब भी होता है बहुत। देखो आप दोनों जगह बहुत लिखा हुआ है, लेकिन एक जगह है बहुतेरा समझाया या बहुतेरा का मतलब होता है बहुत, और एक तरफ है अच्छा खासा, उसका मतलब भी होता है बहुत। आगे बढ़ते हैं हम लोग। शेखी, शेखी का मतलब होता है घमंड या गुरूर। शेखी बगाड़ना मतलब के घमंड जाहिर करना, गुरूर जाहिर करना। तो बहुत से लोग शेखी बगाड़ते हैं, शेखी मारना भी हम इसको कहते हैं, मुहावरे में इस्तेमाल होता है शेखी बगाड़ना, शेखी मारना। तो शेखी का मतलब होता है घमंड या गुरूर, तकब्बुर। आ, ये तीनों चीज़ें, घमंड, गुरूर, तकब्बुर जो है, ये तीनों चीज़ें इंसान को बर्बाद करती है, ठीक है, शर्मिंदा करती है। तो कभी भी हमें अपनी किसी भी चीज़ पर तकब्बुर नहीं होना चाहिए या घमंड नहीं होना चाहिए या किसी चीज़ को बहुत बड़ा चढ़ा कर नहीं पेश करना चाहिए। सूरत, सूरत किस लफ्ज़ के मानी है तो रूप के मानी है। रूप का मतलब होता है सूरत, रूप के मानी होते हैं सूरत। अब उसके बाद हम देखते हैं सलोना। सलोना का मतलब होता है अच्छा या प्यारा। सलोना के मानी होते हैं अच्छा या प्यारा। हाँ, सलोना बेटा यानी कि अच्छा बेटा, सलोना बे, सलोनी बेटी यानी अच्छी बेटी। तो सलोना का मतलब होता है अच्छा या फिर हम कहेंगे प्यारा। उसके बाद है हौले हौले। हौले हौले का मतलब होता है आहिस्ता आहिस्ता, यानी कि धीरे धीरे।
तो पुराने ज़माने में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ करता था हौले हौले। आज हम आहिस्ता आहिस्ता कहते हैं या बहुत कम लोग जो है आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे कहते हैं, ज़्यादातर लोग कहते हैं स्लो स्लो। तो इंग्लिश के लफ्ज़ हमारे ज़िंदगी में इतने दाखिल हो गए कि हम आहिस्ता आहिस्ता या धीरे धीरे की जगह स्लो स्लो हमने कहना शुरू कर दिया। तो हौले हौले के मानी होते हैं आहिस्ता आहिस्ता। आगे बढ़ते हैं हम लोग। बेसाख्ता, बेसाख्ता के मानी होते हैं फ़ौरन, यानी कि ऑन द स्पॉट इंग्लिश में हम कहें। बेसाख्ता मेरे मुंह से ये लफ्ज़ निकल गया, यानी कि फ़ौरन मेरे लफ्ज़ से ये ये मुंह से जो है लफ्ज़ निकल गया, तो इसको हम कहते हैं बेसाख्ता, यानी फ़ौरन। बागबान, लफ्ज़ बागबान जो है उसके मानी होते फूलों की काश्त करने वाला, जिसको हम आम तौर पे माली भी कहते हैं। वो क्या करता है, माली क्या करता है, बाग की देखभाल करता है।
फूलों की काश्त फूलों की काश्त करने वाला।
बीच में बीच में बीच में कोई मत बोलो
फूलों की काश्त करने वाला।
बेटा, बीच में कोई मत बोलो, सिर्फ सुनो। आप लोग को जब मैं पूछूंगा तब पढ़ना, ठीक है। बागबान यानी कि बागबान यानी कि फूलों की काश्त करने वाला, ठीक है, फूलों की काश्त करने वाला यानी कि,
कौन भी होता है। सर आपकी आवाज नहीं आ रही है।
हाँ मुझे आ रही है मेरे को आवाज़। फूलों की काश्त करना यानी कि जो फल वगैरह बाग में पैदा होते हैं उनको जो है उनको उगाना, उनकी देखभाल करना, तो आमतौर पे हम लोग कहते हैं माली, लेकिन इसको हम दूसरी इसमें दूसरे लफ्ज़ में कहते हैं बागबान। जो जो बागों की देखभाल करता है, फूलों की काश्त करता है, उसको हम आम तौर पे माली कहते हैं, लेकिन बागबान भी कहा जाता है। और बागबान के मानी होते हैं फूलों की काश्त करने वाला, जो फूलों की देखभाल करता है, उनको रोज़ाना पानी देता है, उनके जो सड़ के पत्ते उनको निकालता है, उनको दूसरी चीज़ों से, मुख्तलिफ कीड़े मकोड़ों से बचाता है, तो उसको हम कहते हैं बागबान। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। दाना, दाल अलिफ दान नून अलिफ ना, दाना। दाना के मानी होते हैं अक्लमंद, ठीक है, हम उसको इंग्लिश में कहते हैं इंटेलिजेंट। तो दाना का मतलब होता है अक्लमंद। एक दाना जो होता है उसके अंदर दाल अलिफ दा नून है ना, एक लफ्ज़ आता है दाना के लिए। मैं आपको लिख कर बता देता हूँ। एक और लफ्ज़ आता है दाल अलिफ दा और नून है ना। इस दाने का मतलब होता है अनाज का जो दाना होता है उसको हम कहते हैं, ठीक है। अनाज के जो छोटे छोटे हिस्से होते हैं, जैसे चावल का दाना है, गेहूं का दाना है, तो वो हम उसको कहते हैं दाना। यहाँ पर नून अलिफ ना आ गया है यहाँ पर, तो इसको हम वो अनाज का दाना नहीं कहेंगे, चावल के दाना नहीं कहेंगे। इस दाना का मतलब होता है अक्लमंद, ज़हीन, है ना। वो शख्स बहुत दाना था, इसका मतलब ये है कि वो शख्स बहुत ज़हीन था या बहुत अक्लमंद है। अक्लमंद लोगों के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था दाना। लेकिन अगर आपने लिखने में गलती कर दी है कि वो शख्स, अगर आपने ऐसा जुमला बना दिए कि आपने कहा कि हाँ सर ने तो कहा था दाना का मतलब अक्लमंद होता है, और आपने लिखे वो शख्स बहुत दाना था। अब अगर आपने ऐसा ऐसा जुमला बना दिया वो शख्स बहुत दाना था, जिसमें आपने ये नून अलिफ ना की बजाय नून है ना ये डाल दिया आपने, तो इसका मतलब है कि वो अनाज का दाना था, तो ये जुमला आपका जो है गलत हो जाएगा। इसलिए आपको याद रखना है कि अक्लमंद के लिए नून अलिफ ना रहेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको अनम्यूट करता हूँ और यहाँ मैं आपको अल्फाज मानी पूछूंगा और आप जो है मुझे उसके अल्फाज के मानी बताएंगे। तो जो जवाब देना चाहता है वो एक के बाद, अगर एक कोई बच्चा कह रहा है तो दूसरा बच्चा उसके बीच में ना बोले। देखो बहुत खूबसूरत जो है ये स्लाइड बनी हुई है। आपको मैं लफ्ज़ बोलूँगा, यहाँ पर एक लफ्ज़ आएगा, जिनके यहाँ से नॉइज़ आ रही है वो रुक जाए। यहाँ पर एक लफ्ज़ आएगा, उसके मानी आपको बोलना। चलिए देखते हैं पहला लफ्ज़ कौन सा आता है। पहला लफ्ज़ आया कबीला। कबीला के मानी बताएंगे आप लोग। चलिए कौन बताएंगे कबीला के मानी? आप लोग अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं। कबीला के मानी बोलना, लफ्ज़ कबीला उसके मानी बताना।
Sir grow.
ग्रो। चलिए और कोई जिसको आता है जवाब? एक तो लफ्ज़ आ गया ग्रो आ गया, और कोई बताए तो फिर मैं क्लिक करूंगा और अपने आप उसमें सामने मानी आ जाएंगे।
Sir grow. Sir grow.
ठीक है, तीन लोगों ने तीन लोगों ने ग्रो का, बाकी लोग
Sir grow. Sir grow.
Crow, crow, sir, crow, crow.
ठीक है। अभी अपने आप को म्यूट कर दें, मैं देखता हूँ अभी आपका जवाब सही कि गलत है। तो लफ्ज़ आया है ग्रो, यानी कि आपका जवाब है सही, आपको टेन मार्क्स मिल गए। चलिए अब हम दूसरा लफ्ज़ देखते हैं।
Sir grow.
Crow.